The Seven Wonders of the World, जैसे ताज महल और Great Wall of China, इन सभी जगहों के बारे में तो हम जानते हैं, लेकिन हमारे प्लानेट में इन वंडर से भी कई गुना जादा मिस्टीरियस और उनेक्स्प्लेनेबल चीजें हैं, जिने साइन्स ने ढून तो लिया है, लेकिन अभी तक उन्हें अच्छे से एक्स्प्लेन नहीं कर पाया है, तो हमारे साथ बिल्कुल एंग तक बने रही है, क्योंकि इस वीडियो में हम समंदर के कई मीटर अंदर की अंडर वाटर वाटर फॉल से लेकर जलती हुई फायर वाटर फॉल तक ऐसी आठ जगहों के बारे में जानेंगे, जो हमारे से वंडर से भी कई जादा मिस्टीरियस और वंडरफुल हैं, लेकन वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप हमेशा नई चीजों को लेकर क्यूरियस रहते हैं, तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाएं, ताकि हमारे सभी नए वीडियो की अ माल्देव्स के वादू आईलेंड पर रात होते ही लहरे चमकने लगती हैं, और यह नेली रौष्णी ऐसी दिखाई देती है, जैसे पानी में तारे चमक रहे हों, और केवल लहरे ही नहीं, बलकि इस बीच के पानी में चलने पर, या इसे चुने पर भी यह पानी नेली र रियक्षिन की वज़ा से चमकते हैं जिसे बाया नोमिनेसंस कहा जाता है नमबर टू सलार डे यूनी बॉलिविया सलार डे यूनी को दुनिया का सबसे बड़ा मिरर यानी आइना भी कहा जाता है और इसे देखकर आप समझी गए होंगे कि ऐसा क्यूं है सलार डे यूनी 10,580 स्क्वार केलोमेटर में फैला एक नमक का रेगिस्तान है और इसे देखकर लोगों को यकीन ही नहीं होता कि यह जगह असल में हो सकती है किसी भी डिरेक्शन में कितनी ही दूर देखने पर बस आइने की तरह जमीन दिखाई देती है और कुछ नहीं यहां के एंडलेस केलोमेटर तुर्गमेनिस्तान 3,50,000 स्क्वाइर केलोमेटर में फैला काराकूम डेजर्ट सेंट्रल एशिया का सबसे गरम रेगिस्तान है लेकिन यह इसकी अकेली खास बात नहीं है इस रेगिस्तान के बीच में एक पिट आफ फायर यानि एक आंक से भरा गड़ा है जिस इसका मानना है कि इस क्रेटर से मीथेन गैस निकलती रहती है और इसी की वजह से यह हमेशा जलता रहता है नमबर फूर अंडर वाटर वाटर फॉल मौरिशियस मौरिशियस सबसे मिस्टीरियस नैच्रल फैनॉमेना के लिए फेमस है और इस आइलेंड की सदन टिप पर ऐस जिसे एक स्पॉट है जिसे एक्सप्लीन करना बहुत मुश्किल है जो है द अंडर वाटर वाटर फॉल किनारे से देखने पर तो यह बिल्कुल नॉर्मल समंदर की तरह दिखाई देता है लेकिन उपर से देखने पर यह ऐसा लगता है जिसे पानी के अंदर भी एक वाटर देता है नमबर फाइव रेंबो रॉक्स चाइना चाइना के जांगे नैशनल पार्क में कुछ ऐसे पहाड हैं जो आपको दुनिया में कहीं और नहीं मिलेंगे रेंबो रॉक्स यह पहाड एक पेंटिंग की तरह दिखाई देते हैं क्योंकि यह बिल्कुल किसी रेंबो की तरह अलग-अलग कलर के हैं लेकिन यह पहाड 100% नाच्रल हैं और 2009 में युनिसकों ने इसे वर्ल्ड हरिटेज साइट का दर्जा भी दे दिया है इन कलर फुल रॉक्स का फॉर्मेशन दीरे-दीरे हजारों सालों में हुआ है इन पहाडों का में कलर डीप रेड सेंड स्ट पॉर्डियां के योसेमिटी नैशनल पार्क में विंडर सीजन खतम होते ही शाम के समय एक ऐसा नजारा दिखता है जिसे देखकर आपको अपनी आखों पर यकीन ही नहीं होगा शाम होते ही योसेमिटी की वाटरफॉल को सही एंगल से देखने पर यह इसी दिखाई देती ह जैसे इससे पानी नहीं बलकि आग गिर रही हो और इसलिए इससे फायरफॉल या योसेमिटी फायरफॉल भी कहा जाता है लेकिन इस वाटरफॉल से गिरती यह आग भी बस एक नाच्रल आप्टिकल इल्यूजन ही है जब इस वाटरफॉल से गिरता पानी शाम होने के पूल फीड्स एस्परेंस रीजन में एक स्पेशल लेक है जिसे बबल गम लेक या पिंक लेक कहा जाता है और इसे देखकर आप समझी गए होंगे कि ऐसा क्यूं है 60 मीटर लंबी और 200 मीटर चौड़ी इस लेक का पानी पूरी तरह से पिंक कलर का है और असा पानी दुनिया में कहीं भी नहीं है इस लेक का पिंक कलर असल में इसके अंदर के एक स्पेशल बैक्टेरिया डियूना लीला सलीना की वज़े से है ये माइकर और्गनिजम स्पेशल पिंक कलर पिंक्मेंट्स प्रेड्यूस करते हैं जिससे इसका पानी पिंक हो जाता है और इंटरस्टिंग बात ये है कि ये सेम पिंक्मेंट गाजर में भी होता है सदन पेरू के सुखे रिगिस्तान में 300 से भी जाइन्ट फिगर्स बने हुए हैं जो 1000 किलोमेटर के एरिया में फैले हैं इन फिगर्स को नैसका लाइन्स कहा जाता है और एक्सपर्स का मानना है कि ये 200 BC और 300 AD के बीच में बनाए गए लेकिन ये कैसे और क्यों बने ये कोई नहीं जानता और ये आज तक दुनिया की सबसे बड़ी मिस्ट्रीज में से एक बने हुए हैं तो ये थी दुनिया की ऐसी जगह जने साइंटिस भी अच्छे से एक्स्प्लेइन नहीं कर पाए तो आप इन में से कौन सी जगह जाना पसंद करेंगे और क्यूं कमेंट करके हमें जरूर बताएं अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग फैक्ट वीडियो के लिए सबस्क्राइब करें फैक्स्ट्र